हेलो बेटा हेलो बेटा welcome to M to L और हम क्लास नाइन्थ का सब्जेक्ट मैथ पढ़ेंगे और थर्टीन चैप्टर जो चल रहा था उसी को कंटिन्यू करेंगे, ठीक है? और हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर थर्ड की तो कर चुके हैं पहले हम तो पढ़ते हैं क्वेश्चन को फटाफट से। और एट सॉफ्ट ड्रिंक दो प्रकार के पैकेटों में उपलब्ध है, ठीक है? एक लंबाई, उसकी उसकी लंबाई एक की पाँच सेंटीमीटर, चौड़ाई चार सेंटीमीटर वाले एक आयताकार आधार का टिन है। मतलब आपका जो टिन है, जो सॉफ्ट ड्रिंक है, वो टिन है, वो आपका एक आयताकार के ऊपर ऐसे बना हुआ है बेस, ठीक है? चार सेंट पाँच सेंटीमीटर लंबाई और चार सेंटीमीटर उसकी चौड़ाई है और ऊंचाई दे रखी है उसकी ऊंचाई। अगर आप आयताकार में ऊंचाई जोड़ देंगे तो वो बन जाता है बेटा जी, क्या बन जाता है वो आपका? वो बन जाता है आपका घनाभ। क्या बन जाता है? घनाभ। तो ये आपको ऊंचाई दे दी हुई है पंद्रह सेंटीमीटर, ठीक है? दूसरा जो डिब्बा है वो उसका व्यास सात सेंटीमीटर है, वृत्तीय आधार है और दस सेंटीमीटर ऊंचाई वाला प्लास्टिक का बेलनाकार, ये बेलनाकार है इस तरह से, ठीक है। और आपसे पूछा गया है कि भाई किस डिब्बे की धरिता अधिक है, धरिता मतलब दोनों में से किसका आयतन ज़्यादा है और कितना ज़्यादा है। तो चलते हैं फटाफट से फिगर बनाते हैं और क्वेश्चन को जल्दी से करते हैं ख़त्म। तो इस तरह से इनकी फिगर बन जाएगी बेटा। ये आपका एक टीन आयताकार है और एक टीन आपका बेलनाकार है। ऊंचाई दस सेंटीमीटर दी हुई है, व्यास सात सेंटीमीटर, त्रिज्या निकालेंगे इसकी हम। तो त्रिज्या क्या होती है बेटा जी? व्यास बटे में दो, मतलब आपका सात बटे में दो सेंटीमीटर। यहाँ पर इसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई आपको दी हुई है। अब निकालते हैं दोनों को आयतन। तो यहाँ पे मैंने इसका आयतन निकाला कि भाई जो टिन है, टिन जो है कि आपका क्या है, बेलनाकार है, ठीक है। इसका आयतन निकाला आपने, इसका आयतन तो आपको पता है बेलन का आयतन क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच. तो बाईस बटे सात मल्टीप्लाई आर कितना है, सात बटे दो की पावर दो गुणा में एच कितना आपका दस सेंटीमीटर, ये भी सेंटीमीटर यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे आप, इसे खोलेंगे, बाईस बटे में सात गुणा में सात बटे में दो सेंटीमीटर, सात बटे में दो सेंटीमीटर गुणा में दस, ठीक है। सात से कम सात, सात एकम सात कट गया आपका, दो एकम दो, दो एकम दो, दो एकम दो, फिर आपने दो काट दिए, दो एकम दो, दो पंजे दस। अब आप इन तीनों मल्टीप्लाई करेंगे, देखते क्या आता है आंसर। आपका आंसर आएगा आप तो देखिए ग्यारह सत्तर सतहत्तर सेंटीमीटर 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 का वर्क हो गया गुणा में पाँच सेंटीमीटर। जब आप इनकी गुणा करेंगे आपस में तो पाँच सत्तर पैंतीस, तीन हासिल, पाँच सत्तर पैंतीस और तीन अड़तीस सेंटी घन सेंटीमीटर। ये आपका आ गया टीन वाले जो बेलनाकार था। अब हम निकालेंगे जो हमारा घनाकार टिन है उसका आयतन, ठीक है, टिन का आयतन निकालेंगे तो हमें पता है वो क्या होता है, लंबाई गुणा में चौड़ाई गुणा में ऊंचाई। तो क्या हो जाएगा बेटा जी, पाँच सेंटीमीटर गुणा में चार सेंटीमीटर गुणा में पंद्रह सेंटीमीटर, गुणा कीजिए इसको, आप क्या आएगा आंसर, कि भाई आप देखिए, पाँच चौक बीस बीस सेंटीमीटर वर्ग सेंटीमीटर गुणा में पंद्रह सेंटीमीटर। आपने गुणा किया पंद्रह दूनी तीस, तीन सौ घन सेंटीमीटर, ये आपका वर्ग सेंटीमीटर। तो आपको दिख रहा होगा कि भाई दोनों में से किसका आयतन ज़्यादा है और कितना ज़्यादा है, वो भी आपको पता लग गया होगा। प्लीज़ इसको आप अपने आप कमेंट बॉक्स में देना कि इसका आंसर कितना, कौन ज़्यादा है और कौन कम, कितना कम है, ठीक है। तो उसके बाद हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे। जो क्वेश्चन नंबर फोर्थ है आपका, एक बेलन का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना दिया हुआ है आपको 94.2 सेंटीमीटर वर्ग सेंटीमीटर, ठीक है। तो मैंने आपको बता रखा है बेटा, जो भी आपको दिया होता है ना वैल्यू, उसका फॉर्मूला उसके बराबर रख देते हैं। उसकी ऊंचाई भी दी हुई है आपको पाँच सेंटीमीटर। तो ज्ञात करना है आधार की त्रिज्या और बेलन का आयतन, और आपको पाई रखना है, ध्यान दीजिए आपको पाई रखना है यहाँ पे थ्री पॉइंट वन फोर आयतन के लिए। चलिए अब हम चलते हैं, पहले फटाफट निकालते हैं क्वेश्चन का आंसर। तो देखिए आपको बेलन का पार्श्व क्षेत्रफल दिया हुआ है आपको 94.2 वर्ग सेंटीमीटर, ऊंचाई दी है पाँच सेंटीमीटर। तो इसका फॉर्मूला हमें पता है, फॉर्मूला होता है, सूत्र होता है टू पाई आर एच बराबर ninety four point two वर्ग सेंटीमीटर। तो दो गुणा में three point one four into में आर आपको निकालना है, एच आपको दिया हुआ है पाँच is equal to ninety four point two वर्ग सेंटीमीटर। देखिए यहाँ भी सेंटीमीटर आएगा। उसके बाद आपने इसको ऐसे मल्टीप्लाई कर दिया, दो चौक आठ, दो एकम दो और दो तिया छः इंटू में फाइव are, ठीक है, नाइन्टी फोर पॉइंट टू सेंटीमीटर, यहाँ भी सेंटीमीटर रहेगा वो, ठीक है। उसके बाद क्या करना है आपको, उसके बाद आपने इसको इससे मल्टीप्लाई कर दिया तो पाँच अट्ठे चालीस, ठीक है, पाँच अट्ठे चालीस, चार, पाँच दूनी दस और चार चौदह हासिल एक, पाँच छः तीस और एक इकतीस, ये आ गया। दो के बाद पॉइंट है, दो के बाद पॉइंट आपने लगा दिया, ये आ गया इंटू में आर और ये आपका सेंटीमीटर भी यहाँ रहेगा, ये आ गया ninety four point two centimetre. क्या करना है आपको, अच्छा पहले हम क्या निकाल रहे हैं बता दूं मैं आपको, ये हम निकाल रहे हैं त्रिज्या, पहला पॉइंट कर रहे हैं त्रिज्या निकाल रहे हैं, ठीक है। तो अब आर यहीं रहेगा और दोनों चीज़ क्या चली जाएगी, नीचे चली जाएगी नाइन्टी फोर पॉइंट टू सेंट, ये आपका क्या था वर्ग सेंटीमीटर था, आपका नीचे आ गया थर्टी वन पॉइंट फोर, ठीक है, सेंटीमीटर। जीरो छोड़ देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, इसको जीरो लेना लेना ले कोई दिक्कत नहीं होती। देखिए पॉइंट हटाया आपने, ऊपर दस लगाया और यहाँ से ही पॉइंट हटाया आपने, दस लगाया, दस से दस कट गया। जब आप देखेंगे इसे काटेंगे आप तो ये थ्री पे जाएगा, ठीक है। देखिए आप काउंट करेंगे तो थ्री वन फोर इंटू में थ्री करेंगे आप तो थ्री फोर जो ट्वेल्व हासिल वन, ट्वेल्व का टू, सॉरी टू आएगा यहाँ पे, थ्री वन जा थ्री और एक फोर आ गया, थ्री थ्री जा नाइन सेम आ गया। अगर नहीं करना तो आप इसे टू से भी काट सकते हैं, जैसे हमें अगर आपको काटना नहीं आता है बेटा तो आप इसे टू से भी काट देंगे। कैसे, टू वन जा टू, टू फाइव जा टेन, टू सेवन जा फोर्टीन, ऐसे ऐसे काटेंगे, टू फोर जा एट, टू सेवन जा फोर्टीन, सॉरी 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 ये टू था ना, सॉरी हाँ टू था, टू वन जा टू। अब काटेंगे इसे काट जाएगा थ्री, ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। तो आपका सेंटीमीटर से सेंटीमीटर कट गया, आपका जो आर आया, आर आ जाएगा आपका थ्री सेंटीमीटर। अब निकालना है हमें इसका आयतन, तो आयतन कैसे निकालेंगे, देखिए बहुत ही आसान है। जो आयतन होगा बेलन का, ठीक है, आपको लिखना है यहाँ पे आयतन, तो आपको पता है पाई आर स्क्वायर एच, जो पाई होगा आपका, आपको लेना है three point one four into में आर आपको थ्री आ गया है, थ्री सेंटीमीटर गुणा में थ्री सेंटीमीटर इंटू में एच आपको पता है कितना है फाइव सेंटीमीटर। मल्टीप्लाई कीजिए, थ्री पॉइंट वन फोर आ गया, थ्री थ्री नाइन, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, ये फोर्टी फाइव घन सेंटीमीटर आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे इससे, तो आपका आएगा one forty one point three घन सेंटीमीटर, ठीक है। आप मल्टीप्लाई करके देख सकते हैं और आपका आंसर आ जाएगा one point four one four one point three centimetre घन सेंटीमीटर। ये आपका आ गया बेलन का आयतन, ठीक। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। अब आपको दिया हुआ है, ये बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, दस मीटर गहरे एक बेलनाकार बर्तन की आंतरिक वक्र पृष्ठ को पेंट कराने का व्यय, पेंट कराने का व्यय, व्यय मतलब खर्चा होता है बाईस सौ रुपये है। यदि पेंट कराने की दर बीस रुपये प्रति वर्ग मीटर है तो ज्ञात कीजिए। आपको निकालना है बेलन का आंतरिक पृष्ठ क्षेत्रफल, आधार की त्रिज्या, बर्तन की धरिता मतलब आयतन। देखिए तो इसमें आपको करना कैसे है, एक बार ध्यान रखना पड़ेगा कि भाई जो बर्तन है आपका, जैसे मान लीजिए बर्तन है, बेलना का बर्तन है, ठीक है, इसका गहरा मतलब ऊंचाई हो गई दस मीटर और पेंट अंदर अंदर पेंट कर रखा है बेटा, कितना खर्चा आ गया उसका बाईस सौ रुपये, और कितना रुपये लिया उसने एक, जब वो एक कुछ क्षेत्र, देखो ये क्षेत्रफल है, मीटर वर्ग होता है, सेंटीमीटर वर्ग होता है, वो क्षेत्रफल होता है। तो जैसे मान लीजिए इतना वर्ग मीटर है, एक वर्ग मीटर ये हो गया, एक मीटर वर्ग, एक वर्ग मीटर इतना हो गया, तो इसे पेंट करने का खर्चा इतना रुपये ले रहा है वो बीस रुपये, ऐसे और होंगे तो उसके खर्च ले रहा है बीस रुपये, ऐसे कर, कर करके पूरा पेंट कितना रुपये ले रहा है वो आपसे बाईस सौ रुपये। अब करना क्या है, बहुत ईजी बनाना है क्वेश्चन को, और हम करते हैं स्टार्ट। तो देखिए हमें ये चीज़ें दी हुई हैं, ऊंचाई दी हुई दस मीटर, आंतरिक पृष्ठ को पेंट करने का खर्चा व्यय दिया हुआ है हमें बाईस सौ रुपये, और पेंट करने की दर बीस रुपये प्रति वर्ग मीटर, मतलब आपको रेट दिया हुआ है बीस रुपये प्रति वर्ग मीटर। तो आपको जब व्यय निकालना है, देखो व्यय निकालना है मतलब पेंट क्या करना है, अंदर करना है, तो उसका आपको निकालना पड़ेगा आंतरिक वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल।
ठीक है, खर्चा कैसे आएगा भाई? आपको कितना क्षेत्रफल है आपका जिसमें पेंट करना है, और गुणा कर देंगे उसको पेंट करने की दर से, पेंट करने की दर। I hope आपको समझ में आया होगा कि भाई जो आपको जब भी खर्चा निकालते हैं, खर्चे में क्या करते हैं भाई, जहाँ पेंट किया है तो वो उस पेंट का एरिया क्षेत्रफल कितना है, ठीक है, गुणा में दर, रेट कितना ले रहा है वो, इस तरह से आपका खर्चा निकल जाता है। ये आपको बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपको पता ही होना चाहिए जब भी खर्चा निकालना है पेंट करने का, तो आपको ये सूत्र लगाना पड़ेगा जहाँ पे पेंट करना है उसका आपका हो जाएगा क्षेत्रफल, क्षेत्रफल हो गया, और पेंट करने की दर क्या है उससे आपका रेट निकल आता है। ठीक है, तो अब कैसे करेंगे हम, इसको मैं उल्टा लिखूंगा। उल्टा रखने का मतलब है कि भाई पहले मैंने रख दिया आंतरिक वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल इंटू में दर, जो रेट ले रहे हैं वो, और ये आ गया आपका खर्चा। क्यों बदला बताता हूँ क्यों लिया मैंने ऐसा। मैं यहाँ निकालूंगा आपका वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल निकाल के दिखाऊंगा आपको। दर आपको बीस दिया हुआ है और खर्चा आपका बाईस सौ रुपये है। ठीक है, तो उससे आपका आंतरिक पृष्ठीय क्षेत्रफल निकल जाएगा। कैसे निकलेगा देखिए, आंतरिक वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ये यही है बीस, नीचे बट्टे में चला जाएगा, और क्या आएगा आपका आंतरिक, ये आपका फर्स्ट मैं करा रहा हूँ क्वेश्चन करा रहा हूँ आपको, आंतरिक वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल कैसे निकलेगा, बाईस सौ बटे में बीस कट जाएगा, दो एकम दो, दो एकम दो, दो एकम दो, जीरो, ये आ गया आपका एक सौ दस वर्ग मीटर। ठीक है, ये आपका वर्ग मीटर आप क्षेत्रफल आ गया। अब बोलेंगे मीटर क्यूब स्क्वायर कैसे आएगा बेटा, तो ये प्रति वर्ग मीटर दिया हुआ था, प्रति वर्ग मीटर वो वो क्या है, वो नीचे है, प्रति का मतलब तो बटे में, ये बटे में था, ये क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा जाके वहाँ पे ये मीटर वर्ग वहाँ चला जाएगा, तो आपका बन जाएगा एक सौ दस वर्ग मीटर। आपसे पूछा है फिर आधार की त्रिज्या, ठीक है, दूसरा क्वेश्चन उससे आपसे पूछा है आपसे आधार की त्रिज्या। तो आप क्या करेंगे, जो पृष्ठफल क्षेत्रफल, ये जो आपका आंतरिक वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल आया, इसी का फॉर्मूला इसके बराबर वैल्यू के बराबर रख देंगे। तो कैसे करेंगे हम कि भाई आंतरिक वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर कितना दिया हुआ है एक सौ दस, ये फॉर्मूला आपको पता है क्या होता है, टू पाई आर एच बराबर एक सौ दस वर्ग मीटर, ये लिखना नहीं भूलना है आपको। दो गुणा में पाई आपने लिया बाईस बटे सात इंटू में आर आपको निकालना है, एच आपको दिया हुआ है यहाँ पे ऊंचाई दस, ठीक है, और यहाँ पे आ गया एक सौ दस, ये दस मीटर दिया हुआ है, एक सौ दस वर्ग मीटर आ गया। अब क्या करेंगे आप, इन सबको मल्टीप्लाई कर देंगे आपस में, तो आ जाएगा फोर फोर्टी आर अपॉन में सात is equal to ग्यारह, यहाँ पे मीटर भी आएगा बेटा, मीटर भी है ना मीटर, तो मीटर भी साथ में रहेगा, एक सौ दस वर्ग मीटर। उसके बाद एक लाख क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे आप तो आपका आ जाएगा चार सौ चालीस आर इंटू में एम, ये मीटर है आपका, ठीक है, आप ले सकते हैं मीटर, ले सकते हैं मीटर ऐसे, is equal to एक सौ दस मीटर का वर्ग गुणा में सात। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं आपको, और वैसे भी आपको आपको नहीं इसमें प्रॉब्लम है तो छोड़ सकते हैं आप, उसमें कोई दिक्कत नहीं रहेगी। अब आर निकालने के लिए आप एक सौ दस बटे में चार सौ चालीस करेंगे आप, ठीक है, और गुणा में सात भी है आपका, आंसर मीटर में आएगा। जीरो से जीरो कट गया, ग्यारह कम ग्यारह, ग्यारह चौक चवालीस, तो आपका आर आ जाएगा सात बटा चार मीटर। ठीक है, आप I hope आपको समझ में आ गया होगा। उसके बाद आपसे तीसरी चीज़ पूछी हुई है उन्होंने, आयतन। ठीक है, जो बहुत ईजी हो गया है क्योंकि आपके पास आपको आर ही पता लग गया है और आपको ऊंचाई तो पता ही थी आपको। तो तीसरा पॉइंट मैं यहाँ सोल्व कर रहा हूँ। आयतन निकालने के लिए आपको क्या करना है, पाई आर स्क्वायर वर्ग एच, और पाई आपको बाईस बटे सात, आर आपको पता है सात बटे चार का वर्ग, एच आपको दस दिया हुआ है। सोल्व करेंगे बाईस बटे सात गुणा में सात बटा चार खोल दो बार खोल देंगे, और दस, सात एकम सात, सात एकम सात, दो दूनी चार, दो एकम दो, दो एकम दो, फिर दो एकम दो, दो पंजे दस, और साथ में करना है आपको मीटर मीटर मीटर, यहाँ पे घन मीटर बन जाएगा यहाँ पे, ठीक है, तो जी इनके पास मीटर होगा, दो बार मीटर मीटर वर्ग, यहाँ पे इसका मीटर तो घन मीटर हो जाएगा। फिर आपने ग्यारह सत्ते सतहत्तर हो जाएगा, इंटू में फाइव बटे में चार घन मीटर। उसके बाद मल्टीप्लाई करेंगे, पाँच सत्ता पैंतीस, तीन पाँच सत्ता पैंतीस तीन अड़तीस बटे में चार घन मीटर। आप इसे भाग कर सकते हैं इसको आप एक बार चार नीम छत्तीस भी कर सकते हैं इसे आप, चार नीम छत्तीस, फिर यहाँ बचेगा, इसे भाग करके दिखा देता हूँ मैं आपको। जब आप तीन सौ पिचासी को चार से भाग करेंगे, चार नीम छत्तीस आ गया आपका, दो और पाँच चार छः चौबीस आ गया आपका, वन पॉइंट जीरो चार दूनी आठ बचा दो या जीरो चार पंजे बीस, तो आपका आ गया ninety six point twenty five घन मीटर। I think आपको समझ में आया होगा। ऐसे पढ़ते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए, आपको अच्छे से मैथ आ जाएगा। और ना समझ में आए तो आप कमेंट में बॉक्स में डाल सकते हैं। All the best.